Welcome to AstroWorld, welcome to the world of astronomy. This is host Mandar और आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम लोग India's contribution to science and technology, ये जो चैप्टर है इंडियाज़ कंट्रीब्यूशन बुक का, इस चैप्टर के हम 20 MCQ'S देखने वाले हैं, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना और चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले नोटिफिकेशन आइकन को ऑल पर प्रेस कर देना ऐसे ही वीडियोस पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला एमसीक्यू यहाँ पर निकल के आता है, which civilization was the first to build, sorry, which civilization was the first, which civilization was the first to build planned towns with underground drainage? That was Indus civilization. And Indus civilization was the world's first civilization to build a planned towns with underground drainage. Next is the concept of astronomy and metaphysics are all described in which Ved? We can say that the concept जो है एस्ट्रोनॉमी के और मेटाफिजिक्स के जो कॉन्सेप्ट्स है वो कहा जाता है कि ऋग्वेद में डिस्क्राइब किए गए हैं। ऋग्वेद एक एशियंट हिंदू टेक्स्ट है। चार वेद है, अगर आपको पता होगा तो हमारे चार वेद हैं, उन चारों में से सबसे ओल्डेस्ट वेद है ऋग्वेद, और ऋग्वेद में ही डिस्क्राइब किया गया है एस्ट्रोनॉमी और मेटाफिजिक्स को। आगे बढ़ते हुए हम देखते हैं Ancient India was in pioneer in developing which type of iron, this question. तो इस क्वेश्चन का आंसर है rust free iron. Ancient India जो थी इतना पावर रखती थी या फिर इतना नॉलेज था एशियन लोगों के पास इंडिया के कि वो रस्ट फ्री आयरन ही बना डालते थे सीधा, आयरन को जंग नहीं लगेगी, आयरन को रस्ट नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे का फोर्थ को एमसीक्यू है हमारा, which particle can not be divided further. ऐसा लिखा गया है बुक में कि परमाणु जो है वो बियॉन्ड एटम है और परमाणु को हम डिवाइड नहीं कर सकते हैं, परमाणु के आगे हम नहीं जा सकते। अगर आपको पता होगा तो परमाणु का आइडिया दिया गया था हमारे आचार्य कणाद के द्वारा। तो आगे के एमसीक्यू को देख लेते हैं। एमसीक्यू नंबर फाइव जो कि है what is the meaning of Ayurveda. Ayur का मीनिंग होता है लाइफ और वेदा का मीनिंग होता है knowledge. MCQ number six, which one was the India's major export industries till British banned it. अगर आपको पता होगा तो इंडिया में ब्रिटिश आने से पहले हम शिप बनाते थे, बोट बनाते थे और इवन पोर्तुगीज जो हुआ करते थे वो यूरोप से शिप परचेस करने की जगह इंडिया से शिप परचेस करते थे, क्योंकि क्वालिटी जो मिलती थी इंडियन शिप्स में वो यूरोपियन शिप्स में नहीं मिलती थी। लेकिन बाद में ब्रिटिश आए और उन्होंने इस एक्सपोर्ट को बंद कर दिया गया इंडिया से। आगे के एमसीक्यू की तरफ बढ़ते हैं तो next MCQ is when was DST established. DST का मतलब क्या होता है? डीएसटी है department of science and technology. अब ये जो department of science and technology है इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ मई 1971 में, ये याद रखना है मई 1971 या फिर सिर्फ 1971 याद रखिए, यही आंसर है इसका। आगे के एमसीक्यू बोलते हैं तो आगे का एमसीक्यू है when was ISRO establish. ISRO stand करता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के लिए। अगर आपको इसरो पर डिटेल्ड वीडियो चाहिए तो आई के बटन पे क्लिक कर दीजिए, इसरो पर एक डिटेल्ड वीडियो मैंने बना रखी है।
इसरो का जो इस्टेब्लिशमेंट हुआ था वो हुआ था 15 अगस्त 1969 में। उस वीडियो को ज़रूर से देखिएगा आई पी ए बटन पे क्लिक करके, क्योंकि उसमें मैंने बहुत डिटेल में समझा रखा है इसरो को। तो आगे बढ़ते हैं आगे के एमसीक्यू को। When was D O S establish? D O S क्या है? अब डी ओ एस एक डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस है जिसके अंडर में इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन या फिर इसरो काम करता है। डी ओ एस का इस्टेब्लिशमेंट 1972 में हुआ। अब next question is which are the primary space ports of ISRO? ISRO के प्राइमरी स्पेस सेंटर्स या फिर स्पेस पोर्ट्स कौन से हैं? अगर आपको मैं बताऊं तो इसरो के प्राइमरी स्पेस पोर्ट्स है Vikram Sarabhai and Satish Dhawan space centres. Next, India has a coast line of, India की कोस्ट लाइन कितने किलोमीटर्स की है? इसका आंसर है 7600 किलोमीटर्स की कोस्ट लाइन है इंडिया की। और इंडिया के आइलैंड कितने हैं? इंडिया के पास कितने आइलैंड है? इंडिया के पास 1250 आइलैंड्स का भंडार लगा हुआ है। Then next question, when was the department of ocean development established? Ocean development का जो डिपार्टमेंट हुआ करता है वो 1981 में इस्टेब्लिश हुआ और हमने 1981 में अंटार्कटिका में एक परमानेंट बेस बनाया जिसका नाम है Dakshin Gangotri. Department of biotechnology was created on 1986। C S I R was established. C S I R क्या होता है? देखिए, सी एस I R है council for council of science for industrial research. C S I R was established in 1942। C S I R का नेटवर्क बहुत बड़ा है, आप कह सकते हो। सी एस I R के पास पूरे देश के 40 लेबोरेटरीज और 200 से भी ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ का नेटवर्क है सी एस I R का, इसलिए इसका नेटवर्क बहुत बड़ा है। तो यही थे आज के कुछ MCQs, 20 MCQs आज हमने देखे और इसके नेक्स्ट पार्ट में फिर से 20 MCQ'S देखेंगे नेक्स्ट चैप्टर के। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले नोटिफिकेशन आइकन को ऑल पर प्रेस कर देना नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए। तो मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, see you, tata, peace.